इसके अतिरिक्त मैं स्वयं की तैयारी के बारे में यदि बताऊं तो मैंने फर्स्ट पेपर तक काफ़ी पहले कर लिया था, लेकिन ये सेकंड पेपर मैंने स्टार्ट किया वो अप्रैल में स्टार्ट किया था। एक अप्रैल को मैं सर को भी यही मैसेज दिखा रहा था फ़ोन में कि ये पर, एक अप्रैल को मैंने मैसेज किया था कि मुझे कोर्स चाहिए। सर ने बोला कि डिस्काउंट वो अड़तालीस सौ पचास में हो जाएगा, आप आप नंबर आप नंबर सेंड करो, ओटीपी आएगा। तो मैंने वो सेंड किया था एक अप्रैल को। फिर अगला ही मैसेज मैंने सत्रह अक्टूबर को किया था मार्क्स जोड़ के। उस टाइम वो कोचिंग्स के आंसर की से थ्री सिक्सटी सिक्स बन रहे थे मेरे। और ये अल्प समय में जो फर्स्ट पेपर तो था, लेकिन जो सब्जेक्ट का जो योगदान है वो मैं संपूर्ण रूप से गुरुजी को देना चाहूँगा। उसके लिए मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि मैंने जो क्लास देखी है वो मैं आठ बजे से, सिलेबस पूरा नहीं था तो आठ बजे ही बैठ जाता था, और सुबह भी क्लास ही देखता था और शाम तक की क्लास ही देखता था। तो वो दिन में लगभग सात से आठ घंटे क्लास देखी है, मतलब लिखने के अतिरिक्त दस बारह घंटे मान भी सकते हो कि क्लास देखी है। लेकिन फिर भी एग्ज़ाम डेट आ गई थी तो कुछ डायरेक्ट पीडीएफ नोट्स भी रटने पड़े। लेकिन मैंने फिजिकल वाला जो पार्ट था, जियोमॉर्फोलॉजी, क्लाइमेटोलॉजी एवं ओशनोग्राफी, वो मैंने बिल्कुल नोट्स देख के, मतलब वीडियो देख के संपूर्ण खुद के ही नोट्स बनाए थे। और उसमें से प्रश्न मुझे यूं के यूं देखने को मिले, कहीं भी प्रश्न कोई जाता हुआ नहीं दिखा। जितने अटैम्प्ट किए थे उसमें मेरे अधिकतम सही हुए, बहुत मिनिमम मतलब नेगेटिव गए थे। और जो क्वेश्चन थे, दो चार क्वेश्चन थे, लेकिन वो उनके पीछे भागकर मैंने अन्य कोई स्रोत देखना उचित नहीं समझा, क्योंकि उसमें से लगभग सब आ रहा था। और सर ने वैसे मैंने वीडियो देखे तब बताया था कि एन सी ई आर टी आपको पढ़नी चाहिए समय मिले तो, लेकिन मेरी स्थिति इसके विपरीत थी, इसलिए मैं वास्तव में कहूँ तो एन सी ई आर टी भी नहीं पढ़ पाया और वो आज तक नहीं पढ़ी है। <laughs> लेकिन शायद मुझे लगता है वो सर ने पढ़ ली थी <laughs> इसलिए वो नोट्स में ऑलरेडी आ गया था। तो मैंने सोचा कि ये रहने देते हैं, समय नहीं था, इसलिए वो उस हिसाब से वो स्कोर मतलब सब्जेक्ट में अच्छा बन गया था मेरा। इसलिए मैं संपूर्ण रूप से सर को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा कि एक मेरे जीवन में उजाले के रूप में आकर एक अंधेरे को दूर किया है। यदि इसके अतिरिक्त आप स्टूडेंट्स के भी कोई सवाल हो तो इस पर भी आप रख सकते हो। नंबर मेरे 365 थे, अब जो क्वेश्चन ऊपर नीचे हुए होंगे तो हो सकते हैं ऊपर नीचे। 365 सब्जेक्ट में 240 थे, उसमें 125 थे मेरे। जो मेन लीड थी वो मेरे फर्स्ट पेपर ही थी और मैंने उसका पूर्ण रूप से उपयोग किया। हिस्ट्री में मेरे 22 आए थे, 22 ही राइट थे। रीजनिंग का एक आध शायद छोड़ा था, और जितने अटैम्प्ट किए उसमें शायद मेरे बहुत कम गलत हुए थे।
फर्स्ट पेपर की बार बार।
और फर्स्ट पेपर में मतलब एक दिन में तैयार नहीं कर सकते, सब्जेक्ट आप पंद्रह दिन में ठीक से पढ़ लोगे, आप बहुत अच्छा कर सकते हो, लेकिन एक दिन में क्योंकि वो बहुत लंबा हो जाता है, उसमें एक दिन में न तो आप कोई फैक्ट याद रख पाओगे, न कोई दूसरा, न कोई टेस्ट दे पाओगे, और जब भी टेस्ट दोगे और तो अल्प तैयारी ज़्यादा हल्के में लेते हैं तो फिर वो कम ही नंबर आते हैं, तो अपन जाने देते हैं कि रहने देते हैं, एक टॉपिक क्या पढ़ना। लेकिन वास्तव में देखें तो वो एक टॉपिक, एक प्रश्न काफ़ी मायने रखता है। जैसे कि एक क्वेश्चन था पॉलिटी का था, उसमें मेरे को ये पता होता कि गुजरात में शायद छब्बीस सीट है लोकसभा की, हमारे निकट बॉर्डर है बिल्कुल, लेकिन मुझे नहीं था पता। वो पता होता तो वो प्रश्न सही हो जाता मेरे। तो वो जनरल चीज़ जो होती है वो अपन कहीं ना कहीं चूकती जाती है। और हर सवाल हर बार ये पूछते हैं, या तो स्टेट पॉलिटी होती है तो उसमें पूछते हैं, जैसे उदाहरण के तौर पर देखें तो कहाँ पे कितनी विधानसभा सीटें मिलाने का आता ही है और लोकसभा सीटों, राज्यसभा सीटों का मिलाने का आता है, लेकिन अपन वो इग्नोर कर देते हैं, अपन केवल आर्टिकल पढ़ते रह जाते हैं और वास्तव में देखें तो वहाँ से फिर आता नहीं है, आता कुछ और ही है और अपन सोचते हैं ये करंट का आ गया, उसमें आ गया, लेकिन वो क्वेश्चन लगभग अपन पुराने पेपर देखें तो उसमें वाकई में रिपीट हो रहे हैं। और कोई आप में से सवाल हो तो?
कोई भी आप में से कोई पूछना चाहता है?
अलग अलग संदर्भ में बात करेंगे, क्योंकि तैयारी केवल खाली पढ़ने की ही नहीं होती है वैसे देखें तो। इसके अतिरिक्त मानसिक तनाव, बाकी कोई कई चुनौती होती है, चाहे पनौती रूप में हो जीवन में, हर हर एक के ज़िंदगी में होते ही है दो चार, तो वो भी होते हैं, उनका भी निराकरण जरूरी होता है। पहले लोग पूछते थे नौकरी नहीं लग रही, अब वो पूछते ही नहीं है। वास्तव में देखे तो जितना सम्मान जितना सम्मान मेरा यहाँ हुआ वहाँ गांव में भी नहीं हुआ, ये मैं दिल से कहना चाहूँगा, क्योंकि कहते हैं जो मतलब जानता है जिस बात को वो ही मानता है। और हमारे उस तरफ देखें तो मेरे गांव का ये पहला सिलेक्शन है डायरेक्ट इसमें, और वही 1st Rank आना मेरे लिए, मतलब मैंने रोल नंबर देखा फोर फोर एट सेवन, पीछे का जीरो टू दिखा ही नहीं, कोष्टक में वन लिखा आ गया, तो फिर मैंने देखा अब तो 1st Rank आ ही गई है। भाई को दिखाया, वो सामान पैक कर रहा था एक्चुअली, वो जाना था तो, तो फिर दिखाया तो उसने भी देखा सही है। फिर तो भी मैं रोल नंबर मिलाए चार बार कि कहीं गलत तो नहीं है। दो चार फ़ोन आए वो भी अटेंड नहीं किए, एक बार के देख लेते हैं पता नहीं कोई दूसरे का रोल नंबर हो, मेरा नहीं है। एक बार विचार आया शायद एडमिट कार्ड तो गलत नहीं है, एसओ से वापस, एस ओ से वापस डाउनलोड करता हूँ। <laughs> तो वो एक रहता है अपन को रिजल्ट आने के बाद आप जितना सोच रहे हैं कि जितनी मेहनत संघर्ष, शायद वो आप मानोगे नहीं, यकीनन एक दिन में वो पूर्ण रूप से आपको लगेगा कि संपूर्ण वसूल है। बस वो 10-15 मिनट में ही आपको फील हो जाएगा कि जो किया वो वास्तव में इसके लिए मैंने बहुत कम किया था। यदि ऐसी चीज़ें करने से इतनी अटेंशन, इतना रिकग्निशन मिलता है तो मुझे और भी जीवन में बेहतर करना चाहिए और आगे बढ़ता रहना चाहिए। यदि आपके कोई सवाल नहीं हो तो मैं कुछ पॉइंट पे बात करना चाहूँगा जो मैंने लिखे हैं, शायद इसमें से ही सवाल तो होंगे। जैसे कि 4-5 पॉइंट है, content, revision, short notes, test series, analysis, अपने नोट्स को रिच कैसे बनाएं। बस ये 5-6 पॉइंट मैंने लिखे थे। यदि आपका कोई सवाल नहीं हो तो आगे बढ़ सकता हूँ मैं। सबसे पहले कंटेंट में मैं बात करूँगा तो कंटेंट इज़ किंग, मतलब वही राजा है। यदि आप अच्छा कंटेंट पढ़ रहे हो, व्यवस्थित पढ़ रहे हो, तो उसमें से प्रश्न आएगा मतलब आएगा ही, कहीं नहीं जाएगा, और जाएगा तो वो सबके जाएगा। आप उसके लिए बड़ी बड़ी मोटी मोटी बुक पढ़ रहे हो, हालांकि पढ़ने वाले पढ़ते हैं, मैं किसी लेखक की नहीं तो आलोचना करूंगा लिखने वाले, लेकिन मैं इसमें विश्वास करता हूँ कि मेरे को कोई मेहनत करके डायरेक्ट दे दे तो वो मैं इसको याद कर सकता हूँ। क्योंकि मैं जो पूरी सविंदर सिंह पढ़ूंगा, जो पढ़ने बैठ भी गया होता तो शायद नॉलेज, नॉलेज भी तो क्या, लेकिन वास्तव में उद्देश्य तो प्रश्न सही करना था। वो तो बाद में एग्जाम के बाद भी मुझे लगता है कि कहीं कमजोरी है तो मैं वो सुधार सकता हूँ ताकि मैं बच्चों तक ज़्यादा अच्छा डिलीवर कर सकूँ। लेकिन कंटेंट एक बहुत अच्छा रखना, सीमित मात्रा में रखना, उसको बार बार रिवाइज करना बहुत ज़रूरी होता है। तो कंटेंट सीमित रखिए, बहुत अच्छा रखिए और कम पेज में रखिए। मैंने जो मतलब लास्ट में बनाए थे वो बिल्कुल शॉर्ट में कर लिया था नोट्स को, लेकिन जो 4 रजिस्टर तो थे ही थे, 4 थे, हाँ 4 रजिस्टर थे, तो 4 रजिस्टर थे वो मैं डेली सुबह रिवीजन करता था। क्लासें काफ़ी पूरी हुई थी, फिजिकल की थी जैसा मैंने बताया ले ली थी। बाकी फिर मैंने भाई ने मेरे को बोला था, मैं jaipur ही था वो, मैंने एक्चुअली अपीयरिंग में दिया था ये एग्ज़ाम। मेरे रिजल्ट का कोई फिक्स नहीं था कि मैं इसमें एलिजिबल हो पाऊँगा कि नहीं हो पाऊँगा। रिजल्ट मेरे आया है केवल 20 दिन पहले। ये जो 21वां दिन निकल जाता तो मेरे 400 में से 450 होते, 450 में से तो भी ये कुछ काम के नहीं होते। तो कभी ना कभी जो आप मेहनत कर रहे हो, कुछ ना कुछ यदि आपके जीवन में वो कुछ लंबे समय तक आपको लगता है कि दुख, दुख की घटनाएं घटित हो रही है, तो आगे उजाला आना तय है। ऐसे ज़रूरी नहीं है आपको ऐसे लग रहा होगा कि अचानक अपीयरिंग में इसका हो गया, ऐसी बात नहीं है। यदि असफलताओं की मैं लिस्ट बनाना चाहूँ तो बहुत शानदार शानदार असफलता है। मेरा मित्र बैठा ही है मयंक शर्मा, साथ में ही हम रहे हैं, तो इसको पता ही है। <laughs> तो वो इसको मतलब पता है कि मतलब कितने हमने साथ साथ एग्ज़ाम दिए थे, कितनी तैयारी की थी, कहाँ कहाँ भटके हैं, यहीं ऑटो में बैठ के आते थे, कॉलेज साथ किया हमने। तो वो मतलब जो पता है, पहचानते हैं उनको पता है कि काफ़ी वक्त लगा है और फर्स्ट पेपर में काफ़ी समय लगा है, इसलिए ही 125 आए हैं।
तो वो स्कोर बनाने में वो उसमें जो सब्जेक्ट लेंथी है उसमें समय लगेगा ही। उसके अलावा दूसरा पॉइंट मैं बात करूँ रिवीजन। काफ़ी का सवाल होता है कि रिवीजन कितना करना चाहिए। मैं तो इसका कहना चाहूँगा कि इसकी आपको कोई भी लिमिट नहीं रखनी चाहिए। जितना आप रिवीजन करोगे उतना ही फ़ायदे में हो। यदि नया नहीं पढ़ के पुराना ही रिवाइज कर लिया ना तो उसमें से आपके सवाल कहीं नहीं जाएगा। तो रिवीजन बहुत मस्ट है। मेरा सिलेबस लगभग जो एग्ज़ाम दो महीने पहले तक मैं देखूं तो एग्ज़ाम से दो ढाई महीने पहले तक मेरे हर सात दिन में फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर दोनों का रिवीजन होता था, हर सात दिन में। और लास्ट टाइम में तीन तीन दिन का था जब एग्ज़ाम के एक महीने कम था। तो वो एग्ज़ाम के आसपास का टाइम होता है वो बहुत क्रिटिकल होता है, उसका संपूर्ण रूप से मतलब सदुपयोग करना चाहिए। और एक अच्छी जो अपना ग्रुप होता है पढ़ाई वालों का वही होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ लगभग सब मैच्योर है, सबको खुद को पता है कि मुझे क्या करना है, यहाँ तक दूर से किस लिए आए हैं। क्योंकि मुझे लगता है प्रॉपर तो बिल्कुल यहीं आसपास घर वाले तो बहुत कम होंगे, शायद दस परसेंट भी नहीं होंगे। तो बाहर से आए हैं, भेजा है इधर, तो ज़रूर पूरा समय दे के। मुझे तो ऑफलाइन में तो मतलब सौभाग्य नहीं मिला यहाँ आने का, वो ऑनलाइन देखा वही देखा, बस ये बोर्ड दिखता था, सर पढ़ाते थे, टाइम स्केल से क्लास शुरू हुई थी, अभी भी याद है। <laughs> एक पेज वो सारणी बनाई थी और वहाँ से देखता चला गया और वो पूरा पूरा किया था। तो रिवीजन के तौर पर आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। और मैंने तो काफ़ी किया रिवीजन, जिसकी काउंट नहीं है, कम से कम देखे तो चालीस पैंतालीस वो मतलब सब्जेक्ट तो किया ही होगा, क्योंकि स्पीड डेली में मतलब रिवाइज तो फिक्स था, डेली सुबह के दो तीन घंटे फिक्स थे रिवीजन के लिए। और मेरे लिए बिल्कुल नया था, मेरे लिए तो वो सारणी भी नहीं थी। मैंने तो वो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ थी मेरे, तो उसका सारणी से कोई लेना देना नहीं था। और न तो इसके Geography के किसी पोर्शन का मुझे नहीं लगता, एक कार्टोग्राफी और वो मैपिंग वाला है उसमें कैलकुलेशन में मुझे मेरे सब्जेक्ट की ज़रूर हेल्प मिली, लेकिन बाकी में मुझे मेरे प्रीवियस नॉलेज का फर्स्ट पेपर में ज़रूर फ़ायदा मिला है, लेकिन सेकंड में मुझे कोई फ़ायदा नहीं मिला। सेकंड पेपर में बस कार्टोग्राफी को छोड़कर कई मेरे, इसलिए मेरे लिए ये सब्जेक्ट बिल्कुल अलग थी, इसलिए मुझे काफ़ी बार रिवीजन भी करना पड़ा। इसके अलावा अपन अगला पॉइंट देखें तो शॉर्ट नोट्स। नोट्स को मतलब एक कंसाइज फॉर्म में होने चाहिए। आप जैसे डेली मतलब 300 पेज के या 150 पेज के कॉपी लेके बैठ रहे हो, दो महीने से वही दोहरा रहे हो, तो वो फिर चीज़ लंबे समय तक काम नहीं करेगी, क्योंकि दिमाग में उतना ही ठहरता है जितना मतलब शॉर्ट में चीज़ हो। बाकी तो चीज़ आपके ऑब्जेक्टिव एग्जाम में तो लगभग ऑप्शन देख के अपन एलिमिनेट करें तो लगभग आ जाता है। तो शॉर्ट नोट्स मैंने बनाए थे, वो फोर्टी पेज के थे, उसमें पूरी Geography थी। फोर्टी पेज में ए टू जेड लगभग मैंने सब लिख रखा था। फर्स्ट पेपर जैसे ही मैं दे के आया, मुझे लगा मेरे इतने नंबर हैं, देखना तो नहीं था, लेकिन मुझे लग रहा था कि अच्छे ही होंगे, और वो दो चार ऐसे ही करके आया था, वो भी सही हो गए थे, तो फिर और जोश आ गया था। <laughs> तो फिर मैंने आके चेक किया, अच्छे नंबर थे। फिर जैसे ही दोपहर को खाना खा के और फिर वापस मैं सो के एक बार रिवीजन किया, तो मैंने चार घंटे में वो पूरी Geography एक बार मैं वापस पढ़ के गया था।
तो वो एक मेरे लिए एक अलग था, किसी का अलग, हर एक की अलग रणनीति होती है, जो खुद को सूट करे उस हिसाब से। कोई चार दिन पहले पढ़ाई छोड़ देते हैं, मैंने जैसे कि तो रात को नौ बजे तक मैं पढ़ा, फिर सो गया था। चार घंटे में आके मैंने वो चालीस पेज मेरे पास थे, वो मैंने रिवीजन कर लिए थे, उसमें से सब आ गया था। और मैंने, मुझे वो लगा, मतलब कई जगह ऐसा है कि मुझे काफ़ी क्वेश्चन नहीं आते थे, लेकिन मुझे उनमें से एक ऑप्शन आता था, तीन नहीं आते थे, तो मैंने वो ही किया। जैसे कि एक क्वेश्चन था उपवन नगर संकल्पना का था, तो उसका आंसर सर वो क्या था, उपवन नगर, हाँ इबिंजर, इबिंजर, हाँ इबि, हाँ हावर्ड। तो मुझे वो नाम पता था बस, मुझे तीन ऑप्शन नहीं थे पता। तो वो उपवन नगर वाला था, वो मैं करके जैसे आ गया। तो ऐसे काफ़ी सवाल थे जिसमें मतलब पढ़ा हुआ था, वो कहीं ना कहीं उन चारों ऑप्शनों में से एलिमिनेट हो रहा था, क्योंकि रिटन एग्जाम अलग होता है अपन देते हैं वो, और एक ऑब्जेक्टिव एग्जाम अलग होता है। तो हर एक तरीके से अपनी अप्रोच जो होनी चाहिए वो उस एग्जाम के दृष्टिकोण से होनी चाहिए। काफ़ी मित्र हैं जिनका अभी कुछ देर पहले ही एक मित्र थे, उनका फ़ोन आया अभी दो घंटे पहले ही, वो मात्र मतलब डेढ़ नंबर से रहे थे, पिछली बार भी रहे दो तीन नंबर से, अब की बार भी रहे। तो मैंने पूछा कि क्या क्या कैसे कैसे, हालांकि ऑनलाइन थी मित्रता, ऑनलाइन ही मैसेज किया था इन्होंने, डीवी में मिले थे ज़रूर। तो फिर उन्होंने बताया, तो मैंने पूछा टेस्ट कितने दिए, तो उन्होंने बोला एक भी नहीं दिया। तो मुझे लगता है कि शायद उनके जो उन्होंने दस टेस्ट भी दे दिए होते तो उनके कम से कम बीस नंबर ज़्यादा आते। और टेस्ट सीरीज सर की इतनी अच्छी थी, मैंने मतलब प्रिंट आउट निकाल के सब एकदम बढ़िया से सब टेस्ट दिए थे सर के, और सब में मेरे लगभग 240 से टू सिक्सटी सेवन यहाँ तक मेरे मार्क्स आए थे ऑनलाइन में। तो वो टेस्ट का बहुत फ़र्क पड़ता है। और टेस्ट सीरीज बस यही था, शॉर्ट नोट्स और टेस्ट सीरीज। टेस्ट सीरीज यदि आपको लगता है कि आपके पास काफ़ी समय है और भी अच्छा स्कोर करना है, और आपको लगता है कि आप मतलब कंटेंट को संभाल पा रहे हो, भूल नहीं रहे हो, आपकी कैपेसिटी आपको लगती है, तो आप और भी कोई टेस्ट सीरीज तो ज्वाइन कर सकते हो, एक के साथ दो भी चला सकते हो। लेकिन वो एक बार सिलेबस एक दो पूरा हो जाए, अच्छे से आपको क्लियर हो जाए सब कुछ एकदम, फिर उसके बाद आप ज़रूर देख सकते हो बाकी कुछ भी मटेरियल। लेकिन एक बार एक अपने कंटेंट को लिमिटेशन में करना, उसको बार बार रिवाइज करना, उनके शॉर्ट नोट्स बनाना और एकदम अपना रूटीन, डेली रूटीन सेट करना, अन्य बातों में न उलझ कर केवल इसी पे ध्यान लगाना, वो बहुत ज़रूरी हो जाता है। इसके अतिरिक्त लोगों की बातें तो वो तो चलती ही रहती है, उनका कभी अंत नहीं होगा। यदि आपकी नौकरी लग गई तो भी टेंशन ही है उनके, और नहीं लगेगी तो भी आपके सामने वो टेंशन दिखाने की कोशिश ज़रूर करेंगे कि यार नहीं लग रही। मैं जैसे यहाँ से बीएससी मैंने यहीं से किया था, बीएड भी यहीं से किया था, फिर मैं कोरोना आया तो फिर मैं घर चला गया था। तो उसके बाद मैंने यहाँ से नॉन कॉलेज से भरा था, आरयू से। दोस्त थे, उन्होंने बोला बीएससी वाले Geography से भरते हैं, तो मैंने भरा था। वैसे मैं आरएएस की कर रहा था, लेकिन साइड में ये फिर मेरी डिग्री पूरी होने की संभावना लगी तो मैंने ये एग्ज़ाम दिया था। तो मतलब आपको कहीं ना कहीं कोई ना कोई आपको ऐसी चीज़ लगे तो एक प्लान भी साइड में ज़रूर सेट करके रखना चाहिए। इस एग्ज़ाम के हिसाब से आपको लगे, किसी की परिस्थिति के हिसाब से, तो खुद का प्लान हमेशा खुद के हिसाब से लगना चाहिए, क्योंकि दूसरों के आइडिया, दूसरों की रणनीति ज़रूर अपन को एक बार चेक करके देखना चाहिए, क्योंकि अपना मानव स्वभाव ऐसा होता है कि जैसे कि मतलब परिवर्तन के प्रति प्रतिरोध होता है। यदि आप खुद में परिवर्तन करना चाहोगे तो नहीं मानेगा मन। जैसे कि आपने ठान लिया कि छः बजे उठना है, ये आप डेली आठ बजे उठते हो, वो परिवर्तन आप करना चाहोगे तो उसमें टकराव उत्पन्न होगी, आपस में टकराव उत्पन्न होगा कि उठूं कि नहीं उठूं। तो उनमें से वो दो एक डिसीजन आप परिवर्तित होना ही नहीं चाहते। जैसे शॉर्ट नोट्स मैंने बताए, मैंने खुद से नहीं सीखा, ये मैंने भाई ने मुझे बताया था। मेरे भाई ने, अब मेरे उनके बारे में मैं थोड़ा ब्रीफ में बताऊँ तो वो टीसीएस में 2017 से सर सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग काम कर रहे थे। कोरोना में वर्क फ्रॉम होम चल रहा था, घर आए, हम एक टेबल पर भी पढ़ाई करते थे दोनों भाई। घर आए, वो उन्होंने एक कोचिंग की टेस्ट सीरीज ली, एसआई की ओनली थी, 120 टेस्ट थे। उन्होंने वो खाली टेस्ट सीरीज दी और उसके नोट्स बनाए और उनके 214वीं रैंक से मतलब सिलेक्शन हो गया। तो आपका जो तरीका है वो मायने रखता है कि आप मतलब आपके पास समय कितना है, आपकी रणनीति क्या होनी चाहिए, आपका व्यक्तित्व कैसा है, आप कितनी मेहनत कर रहे हो, कितना समय दे रहे हो, उसके ऊपर सब निर्भर करता है कि मतलब अपनी रणनीति किस तरीके से होनी चाहिए। इसके अतिरिक्त आप कोई, आपका कोई प्रश्न हो तो ज़रूर पूछ सकते हो। मैं जो लिख के आ गया था वो लगभग इतना ही था, एक चार पंक्तियाँ और है उसके साथ फिर लगभग इतना ही लिखा था।
कोई भी पूछना चाहता है? कोई भी पूछना चाहता है?
सवाल पूछने चाहिए क्योंकि कोई भी सवाल अनुत्तरित नहीं होता, उसका उत्तर अवश्य होता है।
सर की क्लास में डाउट ही नहीं रहता ना, क्या पूरा क्लियर हो जाता है।
<laughs> हाँ, वो भी बात तो सही है, सब्जेक्ट से संबंधित तो कोई डाउट का सवाल ही नहीं है। क्या सर? फर्स्ट पेपर आप इसको डेली पढ़ सकते हो, सब्जेक्ट वाइज मतलब पोर्शन वाइज। जैसे हिस्ट्री है तो आप हिस्ट्री को मतलब एक दो दिन मतलब उसको समेट के रखो। मेरे शॉर्ट नोट्स आपने शायद वो ध्यान नहीं दिया, वो कहने का मतलब वही था। जैसे कि कोई रचनाएं हैं, एक प्रश्न आता है जैसे कि कोई रचनाएं से पूछ ले तो वो एक पेज पे आपको इम्पोर्टेंट पता होनी चाहिए कि मध्यकाल की कौन सी है, क्या है, किसमें से आ रहा है। जैसे गुर्जर प्रतिहार में अपन को इम्पोर्टेंट लगता है, सातवीं से बारहवीं राजपूत वाला तो अपने टॉपिक में ऐड किया था, आपको पता हो तो, तो उसमें से सबसे इम्पोर्टेंट गुर्जर प्रतिहार है। राष्ट्रकूट नहीं पूछेंगे आपको कभी नहीं, और आप पूछेंगे तो भी छोड़ दोगे तो भी चलेगा, लेकिन जो गुर्जर प्रतिहार में से आया और आप छोड़ के आ रहे हो, क्योंकि वो तो लगभग सब पढ़ रहे हैं, तो वो उसको शॉर्ट में आप हिस्ट्री में भी कुछ बना सकते हो। जैसे कि महात्मा गांधी की मैंने काफ़ी काफ़ी मोटे नोट्स थे, लगभग इतने सारे थे, और उनको मैंने लास्ट में मुझे लगा कि महात्मा गांधी रिवीजन नहीं होंगे, और उनको हटाए भी थे, फिर वापस जोड़े भी थे, एक दिन सिलेबस लाके वापस दोपहर में जोड़ दिए थे, शाम को हटा दिया, ऐसा हुआ था। तो वो मैंने नोट्स थे, फिर मुझे लास्ट में लगा कि इनको मैं पढ़ूंगा तो बाकी हिस्ट्री चूक जाएगी, इसलिए मैंने उनको लगभग वो पेज थे पचास साठ होंगे, उसको मैंने तीन पेज में कर दिया था और उसमें से एक भी प्रश्न नहीं आया। यदि वो मैं इतने पचास साठ पढ़ता तो भी नहीं आता, तो वो तीन पेज में से मुझे भरोसा था आ जाता, आता तो डेट पूछता सविनय बस वही पूछते हैं प्रश्न आप। और एक एक चीज़ और इसमें मैंने लिखी नहीं, वो प्रीवियस पेपर आप जरूर देखना। प्रीवियस पेपर के अनुसार मतलब आपको एक पक्का अंदाज़ा लगेगा कि मतलब कौन से क्वेश्चन कितने कहाँ से आ रहे हैं, कैसे, मतलब प्रीवियस के कई क्वेश्चन डायरेक्ट पुटअप हो जाते हैं और वो अपन को पता ही नहीं चलता। जैसे कि कहीं ना कहीं वो कोई या फिर अच्छी टेस्ट सीरीज में से डायरेक्ट पुटअप हो जाता है। जैसे कि एक टेस्ट में क्वेश्चन था वो रास्टर मॉडल और वेक्टर वो वाला, तो उसमें से सर वो मेरे गलत था, वो मैंने किया पेपर में मेरे गलत हो गया था, टेस्ट सीरीज में भी गलत था। तो इसका मेरे प्रॉब्लम ऐसे हुई कि मैंने वो वापस एनालिसिस नहीं किया। तो यदि आप टेस्ट सीरीज दो तो उसको एनालिसिस करके अपने नोट्स में ऐड जरूर करो। यही प्रक्रिया होती है नोट्स को रिच बनाने की। यदि आपके नोट्स समृद्ध होंगे, धीरे धीरे एक समय बीतेगा, छः सात महीने जब आप खुद से पढ़ोगे, एक क्लास पूरी होने के बाद खुद से पढ़ोगे, धीरे धीरे सीखोगे, कोई चीज़ ढूंढनी पड़ जाती है, कोई सर डाउट हो तो सर से भी वापस पूछ सकते हो, तो वो धीरे धीरे एक प्रक्रिया के तहत आपके नोट्स समृद्ध बनेंगे। तो वो कब बनेंगे? जब आप टेस्ट देके जो गलतियां हैं उनको बिल्कुल आपको एनालिसिस करना ही है। वो एनालिसिस करोगे तो, यदि मैंने एनालिसिस किया होता तो शायद वो एक प्रश्न और सही होता, तो वो उसका फ़र्क होता है। बस तो यही था मेन। तो अब एक चार पंक्तियाँ थी, कोशिश कर ले हल निकलेगा, आज नहीं तो कल निकलेगा, अर्जुन सा लक्ष्य रख निशाना लगा, मरुस्थल से भी जल निकलेगा, मेहनत कर पौधों को पानी दे, बंजर में भी फिर फल निकलेगा, ताकत जुटा हिम्मत को आग दे, फौलाद का भी बल निकलेगा, सीने में उम्मीदों को जिंदा रख, समंदर से भी गंगा जल निकलेगा, कोशिश जारी रख कुछ कर गुजरने की, जो कुछ थमा थमा है वो भी चल निकलेगा। एक बार पुनः संस्थान निदेशक एवं कुलदीप जी सर को बहुत बहुत आभार एवं बहुत बहुत धन्यवाद कि मुझे एक कंटेंट के रूप में, एक अच्छा मार्गदर्शक के रूप में अच्छा कंटेंट प्रदान करने के लिए एक अच्छे मार्क्स प्राप्त करवाएं। बहुत बहुत धन्यवाद।
अभी मुकेश जी ने आपके बीच में अपनी किस रूप में सफलता हासिल की है उसके बारे में एक संक्षिप्त रूप में बताया है। हालांकि सही मायने में उस कार्य को करके तो इन्होंने स्वयं ही जिया है। और मैं जब भी कहता हूँ जब काम करो तो उस काम को इस तरीके से करें उस काम के साथ जिया जा सके। अभी ऑनलाइन में भी एक दो विद्यार्थी पूछ रहे थे कि सब वो शॉर्ट नोट्स, वो शॉर्ट नोट्स खुद को ही बनाने पड़ेंगे, वो खुद को ही बनाने पड़ते हैं। मैंने सब किताबों को कंसाइज किया है, कंसाइज करके उसको प्रस्तुत किया है, और उस नोट्स में से भी मुकेश जी ने और कंसाइज कर लिया। लेकिन इनकी मस्तिष्क बुद्धि कितनी है कि मैं इस पॉइंट को यदि शब्द को देख लूंगा तो भी मैं समझ जाऊंगा इसका तात्पर्य क्या है। तो इतना जो संक्षिप्त जो शॉर्ट नोट्स होता है वो स्वयं का ही होता है। पिछली बारी नया ही हेडिंग जो जोड़ा था, मैंने चर्चा की थी सिलेबस के अंदर, अ, नगर नियोजन के सिद्धांत, और उसमें पहला ही सिद्धांत पढ़ाया था गार्डन सिटी अबेंजर हार्वर्ड का। पहली लाइन थी, पहली लाइन का ही प्रश्न था, लेकिन अबेंजर हार्वर्ड को भी एग्जामिनर ने संक्षिप्त रूप में दे दिया, तो जिसने संक्षिप्त रूप यदि पढ़ा था तो भी आसानी से आंसर कर पाया। लेकिन मैं बार-बार यही कहता हूं, और आधुनिक भूगोलवेत्ता रिचर्ड हार्टशोर्न ने कहा, भूगोल के लिए कुछ करके दिखाया जा सकता है, बातें करने से कुछ नहीं होता। रिचर्ड हार्टशोर्न कहते हैं, और आप भी कुछ करके दिखा सकते हो। बातें करने वाले खूब हैं। मुकेश जी का बहुत पूछ रहे थे ना, सिलेक्शन नहीं हुआ था तब तक खूब पूछ रहे थे लोग, लेकिन अब सिलेक्शन हो गया तब कोई कहने वाला नहीं है। और जीवन में जब भी कोई कार्य किए तो निश्चित रूप से हर रूप में रिएक्शन आता ही है, कैसा भी काम कर लें अपन, रिएक्शन जरूर आएगा। तो पुनः संस्थान की तरफ से mukesh choudhary जी का बहुत बहुत स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। और विराजें मुकेश जी बैठें, और आपकी जोरदार तालियों के बीच ही मैं आज जो उपस्थित हैं हमारे बीच में हमारे छोटे भाई अनूप सर, उनको स्वागत और दो शब्दों के लिए उद्बोधन। आपके बीच में पहले भी आई हैं, लेकिन ये आपके बीच में और नज़दीकी से रही हैं। मुकेश जी तो आज ही आपके बीच में आई हैं, और अनूप सर की मैंने कहा था कि पिछली बार पॉइंटों में रह गए थे, और अब की बार आपके सामने पता है कि 68वीं रैंक आई है। तो अनूप सर को मैं माइक देता हूं, ये अपनी कुछ संक्षिप्त बातें बताएंगे।
आप सभी को नमस्कार दोस्तों। <clears throat> देखो, आज वैसे ही संस्था के अंदर जश्न का माहौल है। आप और हम सब लोग जश्न मना रहे हैं क्योंकि हमारे बीच में से एक विद्यार्थी राजस्थान के अंदर पहला स्थान अर्जित करता है और भाई साहब ने आपको बताया कि उनके पीछे योगदान किनका है। तो देखो, सर ने कहा कि हमारा जो कंटेंट होता है वो किंग होता है, लेकिन मैं इनको बता दूं भाई साहब को कि जो उस कंटेंट को आपको देता है ना, वो सुपर किंग होता है साहब। क्योंकि मैं भी एक अध्यापक हूं, मैं जानता हूं एक किताब से ना तो हम पढ़ाते हैं, अगर एक किताब को उठा के हम पढ़ाने लग गए तो भाई साहब दूसरे दिन आप पढ़ोगे नहीं हमसे। करंट अफेयर्स पढ़ना पड़ता है, नई लाइनें जोड़नी पड़ती हैं, हर वक्त उस चीज़ को अपडेट करना पड़ता है हम लोगों को, जब जाके वो हमारा कंटेंट तैयार होता है और हर बार उसको अपडेट करना पड़ता है। आप लोग एनसीईआरटी की ईमानदारी से बताओ, एक बार ही तो किताब खरीदते हो ना, लेकिन हम लोगों ने 2011-12 की किताब में क्या लिखा था, 13 में क्या लिखा, 14 में क्या लिखा, 15 में क्या लिखा, 2023 की किताब में क्या लिखा है, हर बार हम लोगों को लाइन बदलनी पड़ती है क्योंकि हमारा क्वेश्चन वहां से आता है दोस्तों। फिर दूसरी, आज हमारा जो चर्चा का विषय रहा शॉर्ट नोट्स। बोल साहब ये क्या होते हैं, कई ऑनलाइन पे भी चल रहा था शॉर्ट नोट्स की बात क्या थी। देखो, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, भाई साहब आपको पढ़ा रहे हैं कि वायुदाब पेटियां साहब और पवन तंत्र। हमको पता है कि वो जो एक डायग्राम है उसी में से प्रश्न आएगा कि व्यापारिक पवनें कैसे चलती हैं, पछुआ पवनें कैसे चलती हैं, ध्रुवीय कैसे चलती हैं। तो उसकी व्याख्या को याद करने के बजाय क्यों ना उसको ही दिमाग में सेट कर लो, वही क्या है हमारा शॉर्ट नोट्स है साहब। हम नदी पढ़ते हैं साहब, चंबल नदी पढ़ते हैं। आप देखो हमारे पेज खोल के देख लो, चार चार पेज में चंबल नदी लिखी हुई है, किताब में भी नहीं है चंबल चार पेज के अंदर। चार पेज का मतलब ये नहीं है आप लोगों को चार पेज लिखवाए जाते हैं, लेकिन आपको एक बात पता है कि हम एक डायग्राम भी बनाते हैं। वो डायग्राम क्या है आपके लिए एक, आप कह रहे हैं शॉर्ट नोट्स क्या होता है। आप देखो पूरा अगर हम भूगोल का एनालिसिस करते हैं तो उस के अंदर आप देखेंगे भाई साहब के नोट इतने शानदार हैं, इतने नोट्स शानदार हैं। किताब का जो हमने निकाली थी भाई साहब की किताब, उस किताब के अंदर जो क्लास नोट्स थे वो ही एज it is आपके प्रिंट करवाए गए थे, बिल्कुल डिक्टो थे वो, कोई चेंज नहीं था उसमें। और किताब अभी भी मार्केट में अवेलेबल है और आप उसमें से देख लो कि अगर आपके 120 क्वेश्चन नहीं हो, भाई 130 क्वेश्चन थे टोटल थे Geography के, साइको तो अलग पार्ट हो जाता है, तो उसमें से 120 क्वेश्चन एज it is है। फिर भी हम उस किताब को भी भाई साहब लगातार उसको अपडेट करते रहते हैं। हमारे पास में कोई भी डाटा आता है हम पूरा प्रयास करते हैं उसको बेहतर से बेहतर बनाएं, ताकि आने वाले समय में हमारे पास में जो अभिव्यक्ति संस्थान में पढ़ रहा है प्रत्येक विद्यार्थी यहां से सफल होकर जाए। दोस्तों दूसरी बात देखो, मैं तो वैसे ही सबसे इन सबसे छोटा हूं साहब, मेरे से तो बड़े भाई साहब बैठे हुए हैं, सुखबीर चौधरी भाई साहब बैठे हुए हैं, मौर्य सर बैठे हुए हैं, तो मैं तो बोलता ही इनको सर हूं। ये इधर हमारे बड़े भाई साहब खड़े ही हैं, ठीक है, और ये हमारे प्रेरणा के स्रोत है साहब। रियल में दिल से इनके लिए सम्मान निकलता है, चाहे कहीं पर भी खड़े हों। फिर भाई साहब ने कहा कि लोग बात बनाते हैं। अब मैं भाई साहब को पानी पिला देता हूं, लोग बात बनाते हैं उसके ऊपर, देख देख बोला क्या कर रहा है ये, बनाने तो क्या फर्क पड़ता है, लोगों का काम क्या है, बात बनाना है। आप देखो, आपकी जैसे मान लो चयनित हो गए तो भी लोग बात बनाएंगे, और आप फेल हो गए तो भी लोग बात बनाएंगे साहब, ठीक है। आप अगर चयनित नहीं हुए, आपने इतनी मेहनत करी और पॉइंटों में रह गए, गांव में बात चलेगी, अरे पता नहीं किसके पीछे पीछे घूमता था ये। रियल बता रहा हूं दोस्तों ये बात मैं। वहां पर हमारे विषय चलता है ये कि बेचारा सफल, इतनी मेहनत के बाद में वो तो असफल हो गया, उसके दुख के पहाड़ टूट गए, और वहां पर चर्चा क्या चल रही है पता नहीं क्या था। मैंने कहा ना लोगों का काम है बात बनाना। हो सकता है लोगों को तो यह भी पता, आपके गांव में चिढ़ने वाले खूब मिलते हैं साहब, होते ही हैं। मेरा एक मिलने वाला था, वो jaipur में तैयारी कर रहा था, फेल हो गया, उसके रिश्ते वाले आए और रास्ते में किसी ने रोक के कहते इसकी तो पहले से शादी jaipur में रखता है ये, तो बताओ अब क्या करें। तो लोगों का काम तो हमेशा क्या है, कहना है, किसी की नहीं सुननी है, ईमानदारी के साथ में आप लोगों को पढ़ना है। भाई साहब क्लास लेते हैं आपके रेगुलर, उन क्लासों को एक बार तो आप ऑफलाइन वाले तो ऑफलाइन में ले ही रहे हो, लेकिन उन क्लास को फिर से देखना आप लोगों को, कब ऑनलाइन क्लासों को देखना है, और फिर उनका पूरा आपको एक चीज और कि आप गलतियां बहुत करते हो साहब, तो दोबारा अपने ही नोट्स को चेक करना कि गलतियां तो नहीं है हमारे, क्योंकि मैं बताता रहता हूं आप लोगों को कि आप गलतियां बहुत करते हो। अब एक विद्यार्थी ने लिख रखा, मैं पढ़ा रहा कंचनजंगा तो आठ हजार पांच सौ अट्ठानवे, तो उसने लिख रखा आठ हजार पांच सौ अट्ठानवे, हमें और मरवाएंगे ये लोग। और बोला आपने तो कहा था आठ हजार पांच सौ, तो मतलब गलतियां बहुत करते हैं हम लोग। अब सब फर्स्ट पेपर के अंदर आते हैं बात, मैं रियल बता रहा हूं, मैं झूठ नहीं बोलता, मैं अभिव्यक्ति के ऐप से पढ़ता हूं, आज भी पढ़ता हूं, मेरे को कोई भी चीज पढ़नी हो, और पॉलिटिकल साइंस सुखबीर भाई साहब के नोट्स पढ़ता हूं और कुछ भी नहीं पढ़ता। तो देखो इनका भी अहम हिस्सा है हमारे। तो अभिव्यक्ति का ऐप ऐसा है जिसके ऊपर राजस्थान के अंदर शायद ही कोई ऐसा ऐप होगा जिसके ऊपर अपडेट कोर्स डाला गया हो भाई साहब। राजस्थान का, राजस्थान Geography का अपडेट कोर्स है तो वो अभिव्यक्ति का ऐप है फिलहाल। प्यारे दोस्तों, हमने दिन रात मेहनत की, भाई साहब का मार्ग मार्गदर्शन लिया, कहीं पर भी अटक जाता हूं मैं पूछ लेता हूं, कभी मैंने संकोच नहीं किया भाई साहब से पूछने के अंदर। भाई साहब क्लास में जा रहे हैं, मैं एक मिनट रोक के भाई साहब ये बता के जाओ मेरे को एक बार, तो भाई साहब तुरंत प्रभाव से कभी इन्होंने इतनी शालीनता के साथ में जवाब दिया, हमेशा इन्होंने उस प्रश्न का उत्तर दिया साहब। तो प्यारे दोस्तों, हमारी जिंदगी में कोई ना कोई एक रियल हीरो होता है, तो मैं तो यही कहता हूं कि हमारे अभिव्यक्ति संस्थान के अगर कोई रियल हीरो होता है वो भाई साहब कुलदीप भाई साहब हैं साहब। देखिए दोस्तों, अब देखो भाई साहब की कह दिया, हमारे बड़े भाई साहब भी खड़े हैं साहब साइड के अंदर। ऐसा शायद ही कोई राजस्थान की कोचिंग का डायरेक्टर होगा, शायद ही कोई कोचिंग का, कि जो आप विद्यार्थियों के आगे हाथ जोड़ के कहे बताओ मेरी कोचिंग में कोई समस्या तो नहीं है, आपके टेस्ट प्रॉपर हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, आपको शिक्षक सही पढ़ा रहे हैं कि नहीं पढ़ा रहे हैं। लेकिन आप लोग क्या कहोगे जाके, सर बैग नहीं दिया आपने, मतलब भौतिक वस्तुओं को छोड़ो यार, रियल में इनके लिए भी दिल से एक बार जोर से भाई साहब के लिए तो। श्रीमान कृष्ण यादव जी अभिव्यक्ति संस्थान के वे डायरेक्टर हैं जो पूरे राजस्थान के अंदर एक भाई की तरह देखने वाला अगर कोई डायरेक्टर है तो वो श्री कृष्ण यादव जी हैं भाई। देखो हमारे फर्स्ट पेपर के अंदर मौर्य सर पढ़ाते हैं, एक ही बात कहते हैं, भाई मैं तो बोला मास्टर हूं।
मतलब हम अध्यापक होके भी कितनी शालीनता के साथ में कभी किसी को तू तड़ाके से नहीं बोलते साहब। नहीं, एक अध्यापक बोल सकता है दोस्तों, लेकिन बावजूद उसके हम ईमानदारी से आप लोगों के लिए मेहनत करते हैं। आप देखो, सुखबीर भाई साहब बैठे हैं हमारे बीच में, भाई साहब का तो कोई मुकाबला ही नहीं है, वैसे भी और वैसे भी साहब, ठीक है। अच्छा, वैसे का मतलब है तो पढ़ाने में, और वैसे का मतलब है हमारे बड़े भाई का फर्ज निभाने में। तो देखो दोस्तों, मैं यही कहूँगा कि अगर आप चाहो तो राजस्थान के इतिहास में अभिव्यक्ति संस्थान वो संस्थान बन सकता है जो आपके इतिहास में कोई संस्थान नहीं बना होगा। देखो, हमें किसी की बुराई नहीं करनी, किसी की आलोचना नहीं करनी, लेकिन अधिकांश संस्थानों में यह होता है कि फेक नाम दिए जाते हैं कि जिनका कोई अता पता ही नहीं होता कि वास्तव में ये कहाँ है। एक बिहार वाले की फोटो खींचकर रोल नंबर किसी और के, तो इस प्रकार से प्रस्तुतिकरण किया जाता है। लेकिन हमारे पास में पूरे 255 विद्यार्थियों की सूची है, बाकायदा आप लोगों को प्रिंट करवा के वो दी जाएगी कि कुलदीप भाई साहब के Geography में राजस्थान में 255 से अधिक सिलेक्शन हुए हैं। भाई साहब कहते हैं कि हम तो बादलों की तरह हैं कि साहब कहां कहां बरसात करवानी है, कहां कहां नहीं करवानी, लेकिन बादल कि मेरे को इस जगह पर थोड़ी सी ज्यादा बरसात करवानी है। और वो कब पॉसिबल होता है? जब हमें पता लग जाता है कि हाँ ये पढ़ने वाला विद्यार्थी है, थोड़ी सी इसकी और मदद की जाए तो ये निश्चित रूप से आगे बढ़ जाएगा। साहब पढ़ाते तो हम समान ही हैं, लेकिन हमसे आके कोई क्वेश्चन पूछ रहा है, बार बार उसके प्रति जागरूकता दिखा रहा है, तो हम निश्चित रूप से उसकी मदद करते हैं दोस्तों। तो प्यारे दोस्तों, अब आपके अभिव्यक्ति संस्थान को अगर कोई बुलंदी पर लेकर जा सकता है तो वो सब आप लोग हैं। पढ़ाने का काम हमारा है, ये हमने दिखा दिया पढ़ाकर कि राजस्थान के अंदर अगर कोई टीचर भर्ती के मामले में एक नंबर का संस्थान है तो वो अभिव्यक्ति संस्थान है दोस्तों। अब ये बाजी आप है कि आप इस नैया को कितना पार लगाते हो, क्योंकि विद्यार्थी नहीं होंगे तो हम किसको पढ़ाएँगे, खुद ही पढ़ते रहेंगे फिर।
तो आप अधिक से अधिक संख्या के अंदर जितने भी लाइव पे जुड़े हुए हैं, आप एक बार कोचिंग विजिट करें, कहीं पर भी पढ़ रहे हो आप, मैं ये नहीं कहता कहीं पर भी, सब अच्छे होते हैं संस्थान, कहीं पर भी पढ़ रहे हो, लेकिन एक बार आप अगर हमारे नोट्स चेक करोगे तो आपको रियलिटी का एहसास होगा कि हम लोगों से कितना पीछे हैं और हमारे विद्यार्थी कितना लोगों से आगे हैं, हम क्या पढ़ाते हैं। और मैं एक बात कह देता हूं कि हम तो वो पढ़ाते हैं जो कोई नहीं पढ़ाता है दोस्तों। ओके, धन्यवाद, thank you. और दिल से भाई साहब के चरणों में नमन। और भाई साहब बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी, बड़े भाई साहब, thank you भाई साहब। और ये मेरी तरफ से।
कार्यक्रम की लिमिटेशन है और ये भी है कि अगले बैच का भी समय है, बैच का तो समय हो ही गया। आ, निश्चित रूप से वो भी आपके बीच में पहुंच ही गए और उनको भी एक संक्षिप्त मार्गदर्शन मिलना ज़रूरी था। उनकी दृष्टि से भी सवा पाँच बजे का टाइम रहता है। लेकिन जैसे अनूप सर ने और मुकेश सर जी ने आपके बीच में जो बातें रखी, वास्तव में ये अमिट छाप के रूप में है। और ये जीवन में अवसर सभी को मिलता है, लेकिन इसी कार्यक्रम को मैं संक्षिप्त रूप में करते हुए मैं संस्था के डायरेक्टर कृष्ण यादव जी को आमंत्रित करता हूं, आपको संक्षिप्त रूप में उद्बोधन दें।
क्या हाल है भाई? बढ़िया हो? बस अपन बढ़िया ही रहें और अपना सिलेक्शन हो जाए, यही। बहुत बहुत आपका धन्यवाद। भाई मुकेश को भी मैं उज्जवल भविष्य की का, वो कामना करता हूँ कि ये आगे असिस्टेंट प्रोफेसर आरएस तक जाएं। आज लोगों ने आप जो खुशी दी है मेरे को, मेरे से बोला नहीं जा रहा, और ज़्यादा बोल दूंगा तो भावुक हो जाऊंगा, फिर आपको छोड़ के आना पड़ेगा बाहर तक। धन्यवाद।
हमारी पूरी टीम बैठी, अनूप सर ने सबका सामान्यतः परिचय करवा भी दिया और पिछले जो समय के साथ जो स्थितियां थी, जैसे शुरुआत में फ़ोन आया तो आज मैं रास्ते में ही था, तो मैंने कहा कि मिठाई मुकेश जी कब खाओगे और कब खिलाओगे? तो उन्होंने कहा कि गुरुजी मैं खुद ही आऊँगा। तो आज मेरे की भी नहीं था कि शायद आज आ सकते हैं, लेकिन इनका jaipur आना ही था और रास्ते में मैं पहुंचा तो फ़ोन आया कि सब मैं jaipur आ गया और अनुमति हो तो मैं आ जाऊं। मैं देखा है कि जब jaipur आ गए हैं, नहीं हमें जाके लाना पड़ता, और लाने का मतलब ये है कि आपके लिए ये एक मोटिवेशन है, ये आपके बीच के हैं, अपने हैं ये। इनको देखकर आपको लगे कि हमारे जैसे ही हैं, जब ये प्रथम रैंक ले आ सकते तो हम भी ले आ सकते हैं। हालांकि तैयारी सभी करते हैं, लेकिन उस तैयारी को किस ढंग से, कितने बेहतर ढंग से, कितनी मजबूती के साथ किया जाए, उसको आपके बीच में मुकेश जी ने रखा है। और ये तरह तरह की बातें भी आती हैं। मैंने शुरू में जब इनसे पूछा तो मैंने पूछा कि वास्तविकता में, क्योंकि मैं कभी मिला, शायद मिला हूँ क्या पहले? नहीं मिले, मिले नहीं थे पहले। और कई बार कोई विद्यार्थी आके चला भी जाता है तो ध्यान भी नहीं रहता है एक्चुअल में, कि इतनी संख्या में है, संभव नहीं है। हाँ, इतना ज़रूर है कि देखने से पता चल जाता है कि देखे हुए हैं, इसका मतलब कभी मिले हुए हैं। लेकिन जब इन्होंने स्वयं अपने आप से कहा, इनका कि जब कुछ लोगों के फ़ोन भी आए, ये चीज़ें कोई मायने नहीं रखती हैं। अपनी नैतिकता है, इन्होंने अपनी नैतिकता से कैसे मेहनत से पढ़ाई की है वो आपके बीच में रखी है। और मेरी तो आप सभी को ये शुभकामनाएं हैं कि आप भी अपने जी तोड़ मेहनत से और अच्छे प्रयासों से सफलता को हासिल करें। मानव का यदि श्रृंगार है तो उसका कार्य है, मानव को उसके कार्य से जाना जाता है। और उसके अलावा बाकी जो कपड़े वस्त्र हैं या जो विभिन्न जो आभूषण हैं, ये सब केवल बाह्य वातावरण है। वास्तविक यही है कि आपने कार्य कैसा किया है। हमारी संस्था से जो मैं सर, सर बैठेंगे, हाँ, सुखवीर सर जो हमारे छोटे भाई हैं, और मैं आपको बता दूं संस्थान में ज़्यादातर ही मेरे छोटे भाई हैं। हाँ, सुखवीर चौधरी जी, राजेंद्र मौर्य जी दोनों ही उपस्थित हैं, तो मैं एक बार आमंत्रित करूंगा, दो दो मिनट के लिए एक बार उद्बोधन दें। और मुकेश जी आज आए हैं, एक बार सुखवीर चौधरी जी और दोनों ही भाई साथ ही आ जाएं, कोई बात नहीं, मौर्य जी भी मेरे छोटे भाई हैं। हैं।
और आशा करता हूं अगली बार ऐसी तालियां आपके प्रोग्राम में फिर स्टेज पर चढ़ो और फिर बजें।
और देखो कुलदीप सर की तो जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है, सब लोगों ने बहुत कुछ बताया और आप लोग तो देख रहे हो साक्षात। तो सबसे बड़ी चीज़ है जो बार-बार कहा जाता है वो कोई अलग शब्दों में कहता है, मेरे मन में पागलपन, कि आपका अपने कार्य के प्रति यदि पागलपन नहीं है। मैं अक्सर बच्चों से कहता हूँ अपने काम से प्यार करो, अगर आप अपने कार्य से प्यार किया तो वह कार्य आपको निश्चित सफलता प्रदान कराएगा। और कुलदीप सर का बच्चों के प्रति जो डेडिकेशन है, ये मैंने देखा है पहली बार कि सर चाहे कितनी ही प्रॉब्लम में हो, इमरजेंसी कोई छुट्टी हो गई तो हो गई नहीं, आपकी लगातार क्लासेज, और ये आपको भी इनके साथ लगातार मेहनत करनी होगी। सबसे बड़ी चीज़ होती है आप तैयारी करते हो, एक जोश के साथ आते हो। काफ़ी बार देखने को मिलता है कि जिस जोश के साथ हम घर से निकले, जिन सपनों को लेकर के, बीच बीच में हम कहीं ना कहीं वायरस के तौर पर हमारे जीवन में कुछ डिस्टर्बेंस होता है और वो डिस्टर्बेंस कहीं ना कहीं आपको पीछे लेके जाता है। तो आपको लगातार एक जिद, एक जुनून के साथ टारगेट बनाओ छोटे, कभी भी बड़ा टारगेट नहीं बनाना। आप सुबह सात बजे जग रहे हो तो कभी ये नहीं सोचना दो बजे जगना है, आप पहले सात से साढ़े छः पे आओ। तो छोटे-छोटे टारगेट लेकर के, और आपके सामने सारी टीम है ही, आप देख चुके हो, आप इसका लाभ उठा सकते हो। तो आप सभी को अगली बार इसी जोश के साथ, और हमारे बड़े भाई साहब सबसे सीनियर, सब समझ गए होंगे, तो इन्हीं के सानिध्य में फिर मैं आशा करता हूं आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके उज्जवल भविष्य की, और भाई मुकेश को भी बहुत बहुत शुभकामनाएं कि उन्होंने इतिहास रचा।
हाँ भाई नमस्कार, कैसे हो? अच्छा लग रहा है? अगली बार और अच्छा लगेगा। ये वादा है हम सबका कि हम सब मिलके एक बार फिर से इतिहास रचेंगे और अगली बार किसी को ये चुनाव करना मुश्किल हो जाएगा कि 1st Rank किसको डालें, क्योंकि सबके नंबर पैरेलल रहेंगे। हम खुद से इतनी मेहनत करेंगे कि सफलता को हमारे पास आना ही पड़ेगा। और रही बात क्लासेस में कहने की, तो वो तो मैं कह देता हूं, ठीक है, तो मैं कह देता हूं, जैसा कि आप सब जानते होंगे कि मैं तो भोला आदमी हूं, और हाँ, ये सब थोड़ा सा मुझे भोला समझते हैं, हालांकि मैं इतना ही भोला हूं जितना ये समझते हैं, बाकी सब आप समझते हैं। बाकी देखो, आपका और हमारा एक स्टडी का कनेक्शन है, और जैसे कंटेंट की बात करते हैं तो मैं मेरे सब्जेक्ट की बात करूं तो आप कोई सा भी एग्जाम देख लीजिए, किसी की भी कॉपी उठा लो, मन करे उसकी, प्रश्न अगर उससे बाहर हो तो वहां मत जाने देना, मेरे को बाहर रोक लेना। ये मेरे कंटेंट की बात है। दूसरी हम बात करें कि कई बार मैंने चालू कक्षा में कहा होगा आप में से जिन जिन के साथ मेरी कक्षा हुई है कि ओल्ड पेपर देखा करो, ओल्ड पेपर देखा करो। दो चार तो यूं इस तरह भाई साहब ऐसा रिएक्शन देते हैं, पता नहीं कौन से लोग की बात कर रहा है आदमी। मैं कहता हूं पुराने प्रश्न पत्र देखें, सर ये क्या होते हैं? मैं कहता हूं पुराने प्रश्न पत्र देखो ताकि आपको आइडिया हो सिलेबस में कहां से प्रश्न उठ रहे हैं। तो क्योंकि एग्जाम कभी भी आपका, देखो मेरा पर्सनल जो व्यू है, एग्जाम कभी भी नॉलेज का नहीं होता है। एग्जाम होता है केवल और केवल आपकी स्किल का, कि आप उस तीन घंटे, दो घंटे, डेढ़ घंटे के पीरियड में आपके नर्म्स को, अपने कंट्रोल, आपके जो संवेग हैं, आप कैसे उनको कंट्रोल कर सकते हो। हो सकता है कि आपसे सिली मिस्टेक्स हो जाए पेपर भरते समय, जैसे ओ एम आर शीट आती है, मैं क्लास में बताता हूँ ओ एम आर शीट आई और छोरा यूं तुरंत तैयार कि हाँ अब आने दे, अब बताता हूँ मैं तेरे साथ क्या करूँगा। तो थोड़ा सा अपने को पेशेंस रखना है, क्योंकि अगर आप पेशेंस के साथ रखोगे, शिक्षक वही है जो धीर गंभीर स्वभाव में, और हम सब तो शिक्षक बनने के लिए आए हैं। तो एक बार पुनः आप सभी का अभिवादन, धन्यवाद। कुलदीप भाई साहब को बहुत बहुत अभिवादन, मुकेश जी को धन्यवाद। और मैं आप सबकी ओर से ये संस्था से वादा करता हूं कि हम सब मिलकर मेहनत करेंगे और अच्छे से रिजल्ट को निकालेंगे और सबके सब सिलेक्शन लेंगे। Thank you so much.
इस कार्यक्रम को जो सेशन है, जो दोपहर वाली बैच के जो भी भाई बहन है वो शांतिपूर्वक निकल के जाएं, ठीक है, क्योंकि इवनिंग का जो बैच है वहाँ है।
अरे एक सेकंड रुको,
हाँ रुको।
लाइव को रोक दो भैया। पहले मेरी बात सुने आप लोग शांति से। मैं जब बाहर जाऊंगा तभी अपने को निकलना है, नहीं तो ट्रैफिक जाम हो जाएगा। आज मैं पुलिस वाला काम कर लूं।